Hello Friends, फेंजसा आज के सुड़े में 4 wire ceiling fan connection किस तरह किया जता है? 4 wire ceiling fan में starting and running winding का identification किस तरह किया जता है? ceiling fan में capacitor का connection किस तरह किया जता है? सब कुछ आज के सुड़े में हम सीखने वाले हैं जैसा कि हम जानते हैं जो हम ceiling fan होता है या single phase motor होती है उसमें हमारे पर दो winding होती है एक basically होती है starting winding जिसे हम auxiliary winding भी कहते है और एक होती है main winding जिसे हम running winding कहते है basically ceiling fan तीन wire वाला हो या चार wire वाला हो उसमें क्या होता है दो winding होती है basically जो तीन wire वाला ceiling fan होता है उसमें क्या होता है जो winder main होता है वो दोन वो एक starting के और एक running के wire को short करके एक wire बाहर निकालता है इसलिए 3 wire ceiling fan में 3 wire होते है normally ceiling fan में 4 wire होते है उसमें 2 winding होती है इसमें आप देख रहे हैं basically जो अंदर की winding होते हैं इसमें starting winding कहते हैं और जो बाहर की winding होते हैं उसे हम running winding कहते हैं series board से हम basically series bulb से किस तरह winding का identification करेगे पहले हम यह समझ लेते हैं इसमें आप दो wire देख रहे हैं जो दो wire red wire है और दो blue वाले wire है चले हम पहले क्या करते हैं series bulb को on करते हैं और winding का identification करने की कोशिश करते हैं basically winding का identification करने में क्या logic होगा पहले हम logic समझ लेते हैं देखें, लोजिक की यादी बात की जाए, तो उसमें क्या होगा, जो आपके रणिंग वाइंडिंग होगी, उसका आपका बल्ब जादा जलेगा, और जो स्टार्टिंग वाइंडिंग होगी, उसमें आपका बल्ब कम जलेगा, ऐसा क्या होगा बैसिकली जो स्टार्टिंग वाइंडिंग होती है उसका रेस्टेंस जादा होता है जो क्या होता है जो स्टार्टिंग वाइंडिंग का हमारे मोटर को स्टार्ट करने का होता है और यह स्टार्टिंग वाइंडिंग जो होती है पतले तार से की गई होती है इ पहले हम इन दो वायर में हम देखिया हमारा बल्ब एकदम डीम जल रहा है देखा अगदम डीम जल रहा है अब इसमें हम देखते हैं तो देखे उससे थोड़ा जादा जल रहा है आप देख सकते हैं उस बल्ब से थोड़ा जादा जल रहा है उस वाइंडिंग से और इसमें समझ में आगर starting कौन सी है running कौन सी है basic और जो red वाली है यह हमारे पास running winding है और blue वाली starting winding है अब हमें क्या करना है सबसे पहले आप कोई भी एक running का और कोई भी एक starting के wire को आप short कर लिजिए कोई भी आप एक wire ले सकते हैं कोई सा भी एक red और एक yellow एक running का और एक starting का कोई भी capacitor का connection करना है तो चलिए हम क्या करते हैं जो दो तार बचे हुए है इन दोनों तार में हम capacitor का connection कर देते हैं basically हमारे capacitor का connection हो चुका है कोई भी दो तार को करने के बाद common करने के बाद जो बागी के दो तार होते हैं उनमें हमें capacitor का connection करना होता है अब हमें क्या करना है supply कहां पर basically supply के लिए दो तार आये है एक जो red वाला है या हमारे पास face का हमने suppose माना और जो yellow वाला wire है ये basically neutral का है तब इस condition में connection किस तरह किया जाएगा तो आपको क्या करना है basically जो आपके पास common वाला तार है उसमें आप neutral connect कर दीजिए आप face इस भी connect कर सकते है इसा कुछ नहीं है तो आप common वाले तार में एक face या neutral कोई भी एक वायर connect कर दीजिए तो हम क्या करता है common वाले तार में एक neutral connect कर दिया अब हमारे पास यहां पर 2 तार ब Sophia है मौरीन का और एक starting का तो हमें क्या करना है जो हमारा running वाला तार है इस running वाले तार में हमें face को जोड़ देना है धियान रखिए running वाले में आपको जोड़ना starting वाले में कभी भी नहीं जोड़ना है होगा क्या है यदि आप starting में जोड़ते हैं आपकी motor तो run करेगी बट कुछ समय बाद चलने के बाद जोड़ा है हमारा connection complete हो गया अब by the way हमारे motor की direction यदि उल्टी हो गई कभी उल्टी होती है तो हमें क्या करना है basically हमें क्या करना है यहां से running वाला तार है और यह common वाले में जो running वाला तार है basically लाल वाले wire को interchange कर देना है यदि हम यहां से interchange इसे कर देते है तो हमारी जो motor की direction है वो fan की direction है वो सीधी हो जाएगी तो normally तो आपको connection ऐसा ही करना है इस condition में आपका fan सीधा ही गुमेगा but 90% case में यदि आप 10% आपके जो fan है यदि उल्टा गुमता है तो आप इस running वाले तार को change कर देज़े आपके motor की direction change हो जाएगी so I hope आपको समझ माया हो four wire ceiling fin का connection किस तरह किया जता है starting running का identification किस तरह किया जता है capacitor का connection किस तरह किया जता है इसके अलावा आप यदि को doubt हो आप कमेंट्स बोक्स में जरूर पूछिए हम पूरी कोशिश करें उसका जवाब दे सकें और आपने हमारे चैनल अब तरह सब्सक्राइब ने किया तरह सब्सक्राइब जरूर कर ले आज के लिए इतना ही